हम देख रहे हैं Daily Market Review. कैसा रहा निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस आज के दिन और क्या हो सकता है कल, ये हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखें तो जो आज का बाउंस है, क्या ये ये इंडिकेट कर रहा है कि market यहां से वापस अप ट्रेंडिंग हो जाएगा, या हम लोग ये देख सकते हैं कि जो कल का फॉल था वो था 1.96% और आज का जो बाउंस है वो है सिर्फ 0.50%। मतलब कल का जो फॉल था उसके नज़दीक में भी 2% गिरा है और सिर्फ 0.5% आज market बढ़ा है कल की क्लोजिंग से। तो बहुत बड़ी रिकवरी हमको नहीं दिख रही है यहाँ पे। और एक बहुत बेहतरीन हायर लो को स्टैब्लिश जो किया था निफ्टी ने, उसे ब्रेक करके एक नया लोअर लो बनाया हुआ है। एक ये हाई था, हम लोग ये लेवल चेक कर रहे हैं, यहाँ पे हमने मार्क किया है, एक ये हाई था, अब ये लोअर हाई है। और उसी तरीके से उसी तरीके से एक ये हायर लो था जो अब बन के ये लोअर लो हो चुका है। हम लोग ये देख सकते हैं, ये मतलब एक ये क्लियर, एक क्लियर सेंटीमेंट है कि यहाँ से डेली चार्ट्स में जो ट्रेंड है वो रिवर्सल हो चुका है। मतलब एक हाई था, एक लो था, एक वापस लोअर हाई और ये लोअर लो। अब यहाँ से market डाउन ट्रेंड की तरफ इशारा कर रहा है, बता रहा है, समझा रहा है। अब बात करें हम लोग बड़े टाइम फ्रेम पे, वीकली टाइम फ्रेम पे, तो वीकली टाइम फ्रेम भी कुछ इसी तरीके का इंडिकेशन हमको दे रहा है। हम लोग ये देख सकते हैं कि किस तरीके से एक हायर लो स्टैब्लिश किया था निफ्टी ने। इस दो ट्रेडिंग सेशन में हम लोग चेक कर सकते हैं, एक नवंबर और 8 अक्टूबर के जो स्टैब्लिश की हम लोग बात कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे देखें तो एक हमको फॉल देखने मिला, इस लोस को ब्रेक किया है और निफ्टी ने आज इस लेवल को सपोर्ट दिया है। हम लोग देखें तो ये लेवल है 17,200 का, और 17,200 का अगर लेवल ब्रेक होता है तो हमको निफ्टी 16,000 के नज़दीक में दिखेगी, जिस तरीके के यहाँ पे, क्योंकि बिल्कुल कोई सपोर्ट जोन नहीं है, एक शार्प फॉल हमको देखने मिल सकता है अगर ये जोन, अगर ये सपोर्ट जोन टूटता है तो। और ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस ऐसे लग रहे हैं जिस तरीके का एक प्राइस एक्शन कह रहा है और जो कैंडलस्टिक पैटर्न कर रहे हैं, हम लोग ये देख सकते हैं मंथली चार्ट पे ये जो लास्ट अक्टूबर का कैंडल है, ये एक इन्वर्टेड हैमर, मतलब यहाँ पे देखिए तो बायर ने बहुत कोशिश की ऊपर लेके जाने की, मगर सेलर एग्रेसिव रहे और सेलर ने यह यहाँ पे दबाया है बायर को। मतलब यहाँ पे देखें तो सेलर विन हुए थे मंथली चार्ट पे, और जो सेलर विन हुए थे वैसा ही सिचुएशन फॉलोअप कैंडल आता हुआ हमको दिख रहा है नवंबर मंथ में। नवंबर मंथ में इस कैंडल को अक्टूबर मंथ के कि यहाँ पे सेलर विन हुए हैं और यहाँ पे अब सेलर ही लीड करेंगे, ऐसा देखने के लिए हमको मिल रहा है नवंबर मंथ में। यहाँ पे देखें तो सेलर यहाँ पे एग्रेसिव है। अब बात करें हम लोग डेली चार्ट में, हमने कोशिश की समझने की किस तरीके से एक हाई था, हायर लो था, फिर लोअर लो, और ये लोअर हाई और लोअर लोज होते जा रहे हैं। मतलब अब यहाँ से इंडिकेट हो रहा है कि market नीचे की दिशा पकड़ेगा और हम लोग एक लिक्विडिटी लेके बैठ सकते हैं कि नीचे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी में हम लोग Investment करें। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में क्या हो सकता है और बैंक निफ्टी कहाँ जा सकता है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी में भी कुछ ऐसा ही ऐसा ही सिमिलर सिमिलर चीज़ें हमको देखने मिल रही हैं। अगर हम लोग देखें कि बैंक निफ्टी का मूवमेंट आज क्या रहा, एक समझते हैं। बैंक निफ्टी आज 144 पॉइंट प्लस रहा। देखिए तो बैंक निफ्टी का जो फॉल है वो काफ़ी शार्प फॉल रहा है। अगर कंपेयर करें हम लोग निफ्टी के साथ तो एक लाइफ टाइम अपने हाई से fourteen thousand, forty thousand one eighty, eight hundred के लेवल से thirty six thousand six hundred के लेवल्स पे आ चुका है बैंक निफ्टी। तो एक काफ़ी तगड़ा फॉल यहाँ पे देखें तो एक हाई था, एक हायर लो था, फिर एक लोअर लो, लोअर हाई और फिर यहाँ पे एक लोअर लोज बनता है। जैसे यहाँ पे हम लोग आपको मार्क करके दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से ये एक हायर लो, ये एक हायर लो था, अब ये लोअर लो बन रहा है, मतलब इस लो से ये नीचे लो बना है। और अगर हम लोग बात करें वीकली चार्ट्स में, तो वीकली चार्ट्स में भी कुछ ऐसे ही कैंडल शो होते जा रहे हैं। इसको जैसे Candlestick Pattern है, थ्री ब्लैक क्रो, मतलब तीन काले कौवे, ऐसा एक Candlestick Pattern है जो नेगेटिविटी दर्शाता है कि यहाँ पे कंटिन्यू सेलर यहाँ पे पोजीशन बनाए हुए और सेलर यहाँ पे कंटिन्यू विन होते जा रहे हैं। देख सकते हैं किस तरीके से वो market को नीचे लेके आते जा रहे हैं। यहाँ पे लोग देख सकते हैं कि जो thirty four thousand, thirty four thousand का जो सपोर्ट जोन है, एक वो बैंक निफ्टी के लिए एक बड़ा सपोर्ट जोन है। यहाँ से हम लोग ये चेक कर सकते हैं। उसी तरीके से हम लोग देखें डेली चार्ट में, तो डेली चार्ट में बैंक निफ्टी ने भी एक अपना ट्रेंड को रिवर्सल किया है। अब बात करें मंथली चार्ट में, तो मंथली चार्ट में इस मंथ में हम लोग देखें तो इस मंथ में जो ये कैंडल है एक बेरिश एंगल्फिंग, मतलब जो प्रीवियसली बुलिश, बुलिश कैंडल था उस कैंडल को टोटली सेलर ने ऑब्जॉर्व कर लिया है, मतलब खा लिया है। मतलब यहाँ पे सेलर ज़्यादा एग्रेसिव हो चुके हैं कंपेयर टू बायर से। बायर बहुत ही एग्रेसिव थे, मगर यहाँ पे सेलर वापस कंट्रोल लेते हुए दिख रहे हैं market में। जिस तरीके के Candlestick Pattern बन रहे हैं, मतलब यहाँ पे बायर एग्रेसिव थे अक्टूबर मंथ में, और अब नवंबर में उन बायर ने, उन बायर को सेलर ने टोटली ऑब्जॉर्व कर लिया है, टोटली खा लिया है। हम लोग देख सकते हैं कि कैंडल ने किस तरीके से ऑब्जॉर्व किया है, पूरी तरीके से इस कैंडल को खा लिया है। ये हम लोग चेक कर सकते हैं अच्छी तरीके से। ये हम लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से ये कैंडल ने इसको पूरा ऑब्जॉर्व किया है। तो एक नेगेटिविटी दर्शाता है कैंडल स्टिक भी बड़े टाइम फ्रेम पे, डेली टाइम फ्रेम, माफ करना, मंथली टाइम फ्रेम पे। और हम लोग देख सकते हैं किस तरीके का ऑब्जर्वेशन हम लोग यहाँ पे कोशिश की हमने समझने की, मतलब ये जो रैली थी यहाँ से तक कि यहाँ की रैली, और इस रैली को ये गिर के इन्होंने पूरा ऑब्जॉर्व कर लिया इस रैली को, मतलब एक नेगेटिविटी दिख रही है हमको। अब बात करें हम लोग ई एम एस पे, ई एम एस में देखें तो 50 EMA के नीचे, 5 EMA के नीचे, 13 EMA के नीचे, हर EMA के नीचे आ चुका है प्राइस। यहाँ पे देखें तो ट्वेंटी एमए का सपोर्ट लिया है निफ्टी ने और यहाँ पे देखें तो थर्टीन एमए के नीचे है, फाइव एमए के नीचे, हर ईएमएस के नीचे है। मंथली कैंडल की बात करें तो मंथली कैंडल में भी, मंथली कैंडल में फाइव एमए के ऊपर है अभी भी। बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की तो bank Nifty five EMA, thirteen EMA, twenty है, हम हर ईएमए के नीचे, फिफ्टी ईएमए के नीचे है डेली चार्ट में। बात करें वीकली चार्ट में तो five EMA, thirteen EMA, twenty EMA का सपोर्ट लिया है फर्स्ट आज निफ-, बैंक निफ्टी ने। बात करें तो फाइव ईएमए को टच किया है। तो ये चीज़ें हमको दिख रही हैं। ओवरऑल देखें तो निफ्टी और बैंक निफ्टी थोड़ा सा नेगेटिविटी दिखा रहे हैं और हमको कोई नई पोजीशन बाइंग साइड में बाइंग करना अवॉइड करना चाहिए। देखते हैं एनएसई की साइड पे आज क्या रहा, कौन कौन सी कंपनीज प्लस रही, कौन कौन सी कंपनी माइनस रही, कौन कौन से शेयर्स में ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड होते हुए हमको दिखी। तो देखें तो चालीस कंपनियां, चालीस कंपनियां प्लस रही, दस कंपनियां माइनस रही। बढ़ने वाले शेयर्स में power grid, JSW steel, coal India, NTPC, Adani port रहे। गिरने वाले शेयर्स में Asian paint, IndusInd bank, Infosys, Axis bank और टाइटन रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो वेदांता, रिलायंस, पेटीएम, आज पेटीएम दस परसेंट बढ़ा है। आईसीआईसीआई बैंक, इन्फोसिस सबसे बढ़ने वाले शेयर्स में रहे। गिरने वॉल्यूम की ट्रेड की बात करें तो Vedanta, Idea, Yes bank, Tata power और विकास, इसमें सबसे ज़्यादा आज क्वांटिटी की ट्रेड हुई है। अब बात, बात करते हैं एफआईएस का क्या एक्शन रहा। एफआईएस की बात करें तो कल के दिन में एफआईएस ने नेट सेलिंग किया था तीन हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़, मतलब वो मार्केट को नेगेटिव देख रहे हैं। उसके पहले भी अठारह तारीख को उन्होंने गुरुवार के दिन तीन हज़ार नौ सौ तीस करोड़ का नेट सेलिंग किया था। आज का डेटा ये सात आठ बजे तक आएगा कि उन्होंने आज क्या किया है। तो यहाँ पर हम लोग ये चेक कर सकते हैं किस तरीके से वो मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग करते हुए जा रहे हैं और यहाँ से वो मार्केट से थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करते हुए निकलते जा रहे हैं। छोटा सा आपको एक व्यू समझाना चाहेंगे कि जिन भी, जिन भी लोगों ने एक लॉकडाउन में जब अपना, अपना अकाउंट ओपन किया, मतलब जो निफ्टी ने seven thousand five double one का लो बनाया, तो यहाँ से लेके इस जर्नी में टोटल तीन करोड़ डीमैट अकाउंट ओपन हुए। मतलब आप ये देख सकते हैं एक साल, इस डेढ़ साल में तीन करोड़ डीमैट अकाउंट ओपन हुए जो अब तक नहीं हुए थे, मतलब 1947 से लेके 2019-20 तक नहीं हुए थे। वो तीन करोड़ अकाउंट लोगों ने सिर्फ अपवर्ड जर्नी देखी है, मतलब मार्केट को सिर्फ अप साइड में ही मूवमेंट करता हुआ दिखा है। अब ऐसा लगता है कि वो अब मार्केट उनको डाउन साइड की भी जर्नी दिखाएगा कि मार्केट गिरता किस तरीके से, जैसे ये फॉल आया था। तो ज़रूर हमको अपनी पोजीशंस होल्ड करके रखनी चाहिए, मतलब कोई नई पोजीशन हमको नहीं बनानी चाहिए, अवॉइड करना चाहिए और समझना चाहिए कि मार्केट का मूवमेंट क्या है और प्रॉफिटेबल ट्रेड और प्रॉफिटेबल Investment करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर मैं आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।